Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया pick a card and pick a group reading लेकर। और आज की रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि अभी हाल फिलहाल में जो भी आपकी सिचुएशन है उसको लेकर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्री मैसेजेस क्या हैं, universe आपको क्या बताना या समझाना चाहती है, या किस तरीके से आपकी जो लाइफ है वो ट्रांसफॉर्म होने वाली है या फिर आपको ट्रांसफॉर्म करनी चाहिए। ओके, सो क्योंकि ये pick a card and pick a group reading है, आप अगर टाइम स्टैम्प पर जाएंगे आपको ग्रुप्स मिल जाएंगे, आपके नेम के इनिशियल्स के आधार पर वो ग्रुप्स बने हुए हैं। रही बात कार्ड्स की, तो कार्ड्स मैं आपके सामने रख देती हूँ। ये है आपका पहला कार्ड द विजन, दूसरा कार्ड द जेम, तीसरा कार्ड द क्रिएटर और चौथा कार्ड द क्वीन। तो इनमें से कोई एक, दो या तीन कार्ड्स आप सिलेक्ट कर सकते हैं और ये रीडिंग आप लोग देख सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा आपको लगता है कि आप कंफ्यूज्ड हो, आप समझ नहीं पा रहे हो कि कौन सा कार्ड आपको सिलेक्ट करना है, आपको थोड़ा लंबा समय लगेगा, तो आप स्क्रीनशॉट ले लें, आराम से इन पर मेडिटेट करें, उसके बाद एक या दो या तीन कार्ड्स आप सिलेक्ट करें, तो वीडियो पॉज कर सकते हैं और तब भी आप अपना टाइम दे सकते हैं। नहीं तो ग्रुप्स हैं ही आपके सामने, उनमें से कोई एक ग्रुप आप सिलेक्ट करें अपने नेम के इनिशियल्स के आधार पर और ये रीडिंग आप देख सकते हो। जनरल रीडिंग है गाइस, जनरल रीडिंग के जैसे आपने इसको देखना है और ये एक Timeless रीडिंग है, इसको आप कभी भी देख सकते हैं। genderless रीडिंग है, इसको कोई भी देख सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर जरा भी भेदभाव नहीं होता, किसी भी धर्म या जाति के हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप रीडिंग्स देख सकते हैं, guidance ले सकते हैं। इसके अलावा कोई जानकारी आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, वेबसाइट का लिंक है, मेल आईडी है, जो भी डिटेल्स हैं कनेक्ट होने की सब डिस्क्रिप्शन में ही है। नहीं तो जब आप टाइम स्टैम्प पर जाते हो तो वहां पर भी आपको डिटेल्स मिलती हैं, आई मीन स्क्रीन पर आपको दिखाई देता है जो भी इंफॉर्मेशन है। ऑलराइट गाइस, सो शुरू करते हैं हमारी ये reading. Comment of the day जो भी है आप उसको ज़रूर से जाके देख लें। एंड uh, आपके लिए कुछ अफर्मेशंस भी हैं जो कि मैं अब से डालना शुरू कर दूंगी, तो आप जैसे ही अपने टाइम स्टैम्प पर जाते हैं, रीडिंग देखते हैं या फिर इंट्रो पर आते हैं तो अफर्मेशंस वो आप पढ़ पाएंगे, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। ये सारे अफर्मेशंस आप एवरी डे अगर आ, बोलते हैं सोने से पहले, जागने के बाद, तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा।
ऑलराइट, तो चलिए गाइस शुरू करते हैं हमारी ये रीडिंग, देखते हैं क्या कुछ आएगा। All the best. Hi guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है द विजन कार्ड को एंड ग्रुप नंबर वन को, तो चलिए देख लेते हैं क्या कुछ मैसेजेस हैं आपके लिए। Let's see. East, okay. ओ ये ना, आ, ओके मैं बताऊंगी क्या है, बाद में बताती हूँ। Then we have challenge. Mm-hmm. Insect support. Okay. Hmm. Regeneration. See, crystals हैं, clear quartz. Affirmation for healing the heart. Hmm.
हाँ, meditation to dig deep. Okay, so ये आपके कार्ड्स हैं, sun and stars, bottom of the deck है। ऑल राइट, ऑल राइट, तो जिन्होंने भी कार्ड नंबर वन को चूज किया है, vision, and group number one को चूज किया है, क्या है most important three messages for you. पहला मैसेज है कि न्यू बिगनिंग आपके जीवन में होने वाली है और ये एक हफ्ते के अंदर अंदर होगा और कुछ लोगों के लिए एक महीना हो सकता है, ठीक है। नई शुरुआत हो रही है, उजाला आपके जीवन में फैल रहा है। ईस्ट का कार्ड है, ईस्ट में क्या होता है गाइस? सूर्योदय, है ना। देखो यहाँ पर इस कार्ड में उन्होंने इमेज भी वैसा ही बनाया है, इतना सुंदर सा और सरल सा। इस कार्ड को कोई भी देखेगा तो मतलब समझ आएगा उसको कि क्या बताने की कोशिश करी जा रही है। सो, चीजें ना उभार पर हैं, उड़ान पर हैं, ओके। जो टॉक्सिसिटी आपके जीवन में थी, जो निगेटिविटी थी, जो अंधकार था, वो कहीं ना कहीं हट रहा है और उजाला आपके जीवन में आ रहा है, रोशनी आपके जीवन में आ रही है, पॉजिटिविटी आपके जीवन में आ रही है, खुशियां आपके जीवन में आ रही हैं। अगर health रिलेटेड इश्यूज रहे हैं आपको, तो आप देखोगे कि एक हफ्ते के अंदर अंदर या तो कोई रेमेडी आपको मिलेगी, आ, या फिर ऐसा होगा कि कोई ट्रीटमेंट आपका चल रहा था तो वो बंद हो जाएगा। फाइनली डॉक्टर्स आपको बोलेंगे कि भाई आपका जो ट्रीटमेंट है वो कंप्लीट होता है और आप पूरी तरीके से अभी नॉर्मल हो, एक हैप्पी हेल्दी लाइफ आप अभी जी सकते हो, ओके। तो नई शुरुआत है, नई शुरुआत रिलेशनशिप में भी हो सकती है। अगर रिलेशनशिप में इश्यूज चल रहे हैं तो वो खत्म हो जाएंगे। एक सुंदर सा जो कनेक्शन आप चाहते थे वो आपको मिल जाएगा। बहुत से लोग हैं यहाँ पर जो ये भी सोचेंगे कि ऐसा तो नहीं कि जो कनेक्शन है वो खत्म हो जाएगा और फिर नई शुरुआत है, तो वैसा नहीं है। हाँ, अगर वो टॉक्सिक है कनेक्शन तो हो सकता है कि कुछ समय के लिए एंड हो। अगर वो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है कि कभी वो ठीक हो ही नहीं सकता, तो हाँ, हो सकता है कि ये वाला कनेक्शन आपका एंड हो और बेहतर कनेक्शन आपको मिले। नई शुरुआत जो यहाँ पर है ईस्ट के कार्ड के साथ है, तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में उजाला होगा। जो मैं फिर से वही चीज रिपीट कर रही हूँ, समझाना चाहती हूँ कि इस वाली न्यू बिगनिंग से आपको दुखी नहीं होना है, क्योंकि ये खुशियां लेकर आ रहा है, है ना। सो ये जो साइकिल, सी साइकिल जो हमारा चलता है तो सुख और दुख आते जाते रहते हैं। तो कभी ऐसा भी होगा कि कोई कार्ड ऐसा है जो कि पश्चिम दिशा के बारे में बात करें, जहां पर जो सूर्य है वो डूबता है, राइट। तो कहीं ना कहीं वो समय होगा थोड़ा सा डिफिकल्ट, थोड़ा सा you know handle करने में मुश्किल, चैलेंजिंग, ऐसा भी हो सकता है। बट अभी के लिए तो ईस्ट का कार्ड आया है, जिसका मतलब है कि खुशियां ही आपके जीवन में आएंगी। तो आपको दुखी होने की या परेशान होने की यहाँ पर जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, बिकॉज पॉजिटिव बताओ फिर भी लोग उसमें निगेटिविटी ढूंढ लेते हैं, आदत है <laughs> लोगों की। तो ये नई शुरुआत हो रही है, आपके जॉब में भी हो सकता है, आपके बिजनेस में भी हो सकता है कि नए आइडियाज आपको मिले या किसी के साथ में न्यू पार्टनरशिप आपकी हो और वो आपको तरीके बताएं कि किस तरीके से बिजनेस को आगे बढ़ाना है। जॉब कर रहे हैं तो कोई नया प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है, कुछ नए आइडियाज आप उनको दे सकते हो आपके बॉस को, या आपके जो बॉस हैं वो कोई नई बड़ी जिम्मेदारी आपको दे सकते हैं जिसको आप सेलिब्रेट करोगे, एंजॉय करोगे कि हाँ मुझे इस लायक समझा गया। बहुत ज़रूरी लगता है जब हम जॉब करते हैं, राइट, कि हमें भी आप काबिल समझो, तो वो चीज़ है। तो ये एक नयापन है। ऐसा भी हो सकता है कि आप बहुत दिनों से जॉब सर्च कर रहे हैं तो जॉब आपको मिल जाए, तो वो एक नई शुरुआत है आपके जीवन की, क्योंकि रूटीन ही आपका चेंज हो जाएगा, जीवन बदल जाता है। हम जब अपने प्रोफेशनल लाइफ में एक्टिव हो जाते हैं एंड ऑल्सो जब हम अपनी लव लाइफ या पर्सनल लाइफ में एक्टिव हो जाते हैं तो मायने बदल जाते हैं चीज़ों के, तो वो एक नई शुरुआत है। ऐसा भी हो सकता है कि आप अपना जॉब चेंज कर दें, ऐसा भी हो सकता है कि कोई नया बिजनेस आप खड़ा करें। तो नए से मतलब है सब कुछ नया और सब कुछ खूबसूरत, जहां पर अबंडेंस को आप अट्रैक्ट कर रहे हो। इसके साथ जो कार्ड आया है रीजनरेशन का, तो अगेन वो एक नई एनर्जी क्रिएट करने की बात करता है, नया ऑरा क्रिएट करने की बात करता है, नई पोजीशन, नई कंडीशन को क्रिएट करने की बात करता है। जो पुराने नियम हैं, कायदे कानून हैं, उनको मिटाकर नएपन से नए नई किताब लिखने की बात करता है, नए नियम बनाने की बात करता है। अगर आप किसी ऐसे फील्ड में हो जहां पर आपको कुछ नियम ऐसे लिखने हैं जिनको जो पब्लिक है वो फॉलो करेगी, तो ये अधिकार आपको मिल सकता है, राइट। कुछ नया क्रिएट करना, रीजनरेट करना, तो उसका अधिकार आपको मिल सकता है। तो जो भी पुरानी चीजें हैं जिनका अभी कोई यूज नहीं रह गया, उनको हटाकर कुछ नया लोगों के सामने लेकर आना, लोगों के फायदे के लिए, अपने फायदे के लिए, अपने परिवार के फायदे के लिए कुछ ऐसा आप करने वाले हैं। अगर इस कार्ड में आप देखेंगे तो यहाँ पर भी ये जो प्रिंसेस है कितने आराम से you know यहाँ पर रेस्ट कर रही है अपने पेट के साथ। और अगर आप देखोगे तो क्लियर क्वार्ट्ज है यहाँ पर, ये क्रिस्टल्स जो अगेन चमक फैला रहे हैं, रोशनी फैला रहे हैं। जो मैसेज यहाँ पर आया है आपके लिए कि आपके जीवन में एक उजाला फैलने वाला है, वो चीज यहाँ पर भी है। क्लियर क्वार्ट्ज के साथ ये भी मैसेज मिलता है कि आपके जीवन में आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। सन के साथ भी वही होता है, क्लैरिटी आपको मिल जाएगी। क्लियर क्वार्ट्ज एक ऐसा क्रिस्टल है जिसे हम बोलते हैं कि बहुत ही मैजिकल है, इसके साइड इफेक्ट्स होते ही नहीं है, बट फायदे बहुत हैं, बेनिफिट्स बहुत हैं। कोई भी राशि का व्यक्ति पहन सकता है, इससे आपको क्लैरिटी मिलती है क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट होता है। आपने कभी अगर देखा हो सामने से, पारदर्शी है। पारदर्शिता देन आपकी लाइफ में भी आता है क्योंकि आप इसको पहनते हो तो उसका तत्व आएगा, असर डालेगा। जेम स्टोन्स, क्रिस्टल्स हम तभी तो पहनते हैं, किसी एक तत्व की कमी हो जाती है तो उस तत्व को कंप्लीट करने के लिए हम क्रिस्टल्स पहनते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, राइट, जेम स्टोन्स पहनते हैं। तो ये जो है ये पारदर्शिता लाता है, क्योंकि ये भी पारदर्शी है, क्लैरिटी लाता है, चमक लेकर आता है, है ना। And very powerful, you know कि इनके ही, अ, शिवलिंग बनाकर लोग घरों में पूजते हैं। आई मीन इसके शिवलिंग बनते हैं जिनको घरों में पूजा जाता है। तो ये कितना, अ, सेक्रेड है, कितना पावरफुल है, अभी आप समझ सकते हो। सो, वो वाला जो क्रिस्टल है आपकी रीडिंग में आया है और आप देख सकते हो कैसे आराम कर रही है ये प्रिंसेस। इसको कोई डर नहीं है, इसका फेस देखो कैसे स्माइल कर रही है सोते हुए भी। तो ये सेफ है, वो सेफ्टी वाली जो फीलिंग आती है ना, सिक्योरिटी वाली, कि अभी मैं स्टेबल हूँ, सेफ हूँ, सिक्योर हूँ, या मेरी मेहनत का मुझे फल मिल रहा है, तो खुशी रहती है, राइट, कि ओके फाइनली अब मैं चैन की सांस लूंगी। तो वो वाली एनर्जी आपके लिए। तो ये एक बड़ा मैसेज है, कुछ नया शुरू हो रहा है और अंधकार आपके जीवन से जा रहा है, क्लैरिटी मिल रही है। किसी भी चीज को लेकर कंफ्यूज हो कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो उसके लिए आपको रास्ते मिलेंगे। अब कोई व्यक्ति आपको सलाह दे देगा या आप किसी के पास पहुंच जाओगे। कई बार ना आप कोई वीडियो देख लेते हो या कोई पोस्ट देख लेते हो, अचानक से कोई सवाल आपके मन में है, जवाब नहीं मिल रहा है और अचानक से आप कुछ तो स्क्रॉल कर रहे हो, देखते जा रहे हो, देखते जा रहे हो, अरे ये क्या वीडियो, चलो देखते हैं और ये लो। जैसे अभी मैंने पास्ट लाइफ का वीडियो डाला तो वहां पर दो तीन लोगों के ऐसे ही कमेंट्स थे कि हम, अ, एवे ही ये वीडियो देखने लग गए और हमारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन हमें यहाँ से मिल गया। तो ये हो जाता है कई बार, तो क्लैरिटी आपको मिलेगी, ठीक है। दूसरा यहाँ पर जो आपके लिए मैसेज है वो ये है कि जब आपको ये क्लैरिटी मिलेगी और आपके लिए रास्ते खुलेंगे, उस वक्त एक आपकी आदत है, आप अपना जो पास्ट है और पास्ट का जो भी दर्द है ना, उसको कहीं ना कहीं वापस ले आते हो खुशियों के बीच में। या तो आप ये कर देते हो या आपसे हो जाता है, यानी कि किसी तरीके का ट्रॉमा है आपका जो आपको छोड़ नहीं रहा या आप उसको नहीं छोड़ रहे, ठीक है। तो यहां पर आपके लिए दूसरा मैसेज है कि उसको छोड़ने की कोशिश करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर यू। ये जो है ना रैटल करके, ये एक शैमनिक इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। इसको ऐसे ऐसे करके बजाते हैं तो छन से आवाज आती है। आप चाहें तो इसको यूट्यूब पर सुन सकते हो। इसके साथ में बहुत से लोग मेडिटेशन करते हैं। तो जो शमन्स होते थे ना, जो मेरे नानू थे, तो वो इस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते थे क्लैरिटी पाने के लिए। ये जो अपर बॉडी है ना आपकी, I mean third eye chakra and ये जो थ्रोट चक्रा, हार्ट चक्रा, आ, इसको बैलेंस करने के लिए एंड क्लैरिटी पाने के लिए इस वाले इंस्ट्रूमेंट का यूज होता था। वो ड्रम का भी यूज करते हैं, अगर आपको पता हो तो ड्रम बजाते हैं जब किसी का भी वो हीलिंग कर रहे होते हैं या कोई भी रिचुअल कर, कर रहे होते हैं ना, तो वो एक अजीब सा साउंड आता है। आपको ज़रूर यूट्यूब पर ये देखना चाहिए, हो सकता है कि इससे आपको हेल्प मिले, क्योंकि हम हम सभी जानते हैं कि म्यूज़िक कितना पावरफुल है और उससे कितनी सारी चीज़ें हम ठीक कर सकते हैं। अगर आपको पता हो सिंगिंग बॉल थेरेपी होती है, राइट, उसमें भी वही करते हैं। कई सारे जो इंस्ट्रूमेंट है उनका यूज़ करके आपके मन को शांत किया जाता है, आपकी हीलिंग करी जाती है। बहुत अच्छा वो है तरीका हील होने का। अगर आपके सिटी में आसपास कहीं वो है ना तो आपको ज़रूर करवाना चाहिए। अगर वीकेंड पर नहीं कर सकते हो तो मंथ में एक बार करवा लो, लेकिन वो ज़रूर करो। स्पा थेरेपी होती है सिंगिंग बॉल की। वैसे ही शमन्स जो है वो ड्रम्स का यूज़ करते हैं। सो ऐसे करके ज़्यादातर जो म्यूज़िक मुझे याद है, बहुत पहले मैंने सुना था, अभी उसके साथ मेडिटेशन नहीं करती, ऐसे बजाते हैं ढम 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 ऐसे करके। सो, उससे ना एक तरीके की वाइब्रेशन अंदर आती है बॉडी में, और उससे हमारे जो चक्राज हैं वो बैलेंस हो जाते हैं, हील हो जाते हैं, क्लींस हो जाते हैं। और कोई भी निगेटिविटी है या कोई निगेटिव एनर्जी है, जैसे हम बोलते हैं ना स्पिरिट्स वगैरह, निगेटिव स्पिरिट्स एंड ऑल, तो उनसे भी हमें छुटकारा मिल जाता है। तो आपको बोला जा रहा है कि कहीं ना कहीं आपके थर्ड आई चक्रा को ना ओपन होने की ज़रूरत है। ओके, सो ये जो मैसेज है यहाँ से आपको मिलता है कि आपका जो पास्ट है, जो पेनफुल पास्ट है, उसकी वजह से कई बार आपका जो थर्ड आई चक्रा है ना वो ठीक से काम नहीं करता, ये आपको क्लैरिटी नहीं होती और क्लैरिटी की बहुत ज़रूरत है। हालांकि यहाँ से आपको क्लैरिटी मिल रही है, बट अगेन अगर आप उस पर मिट्टी डालोगे तो फिर वही प्रॉब्लम हो जाएगी। तो कोशिश करिए कि इस दौरान जबकि न्यू बिगनिंग हो रही है, आप अपना जो थर्ड आई चक्रा है उस पर काम करें। उसके लिए या तो मेडिटेशन करें या योगा करें या काउंसलिंग लें, और कुछ काम नहीं कर रहा तो ये रैटल का जो म्यूजिक है ये आप सुन सकते हो, क्योंकि मैंने आपको बताया ये यही काम करता है। ओके, तो यूट्यूब पर जाइए और ऐसे टाइप करिए शैमनिक इंस्ट्रूमेंट रैटल या रैटल साउंड या म्यूजिक, कुछ भी ऐसे करके आई थिंक आप टाइप करोगे तो वो आ जाएगा। तो वो म्यूजिक आप आ, सुन सकते हैं सोने से पहले या सुबह अगर आपको टाइम मिलता है। ईयरफोन लगाया, आजकल तो बहुत आसान हो गया ये, और आराम से बैठ गए। ऑफिस जा रहे हैं तो अगर कैब में जा रहे हैं तो तब तो बड़ा आराम हो जाता है, कान में लगा लिया और आराम से सुन रहे हैं। तो ये हेल्प करेगा आपको क्लैरिटी देने में, प्योरिटी देने में और आपको स्टेबल बनाने में, सो that जो फैसले आगे आप करें वो आप सही करें, बेहतर करें। उसके बाद यहाँ पर ये जो तीसरा मैसेज आपके लिए आया आया है वो चैलेंजेस को लेकर है और मेडिटेशन को लेकर है। तो ये जो आ, आपके लिए कार्ड्स आए हैं ये बताते हैं कि जो भी आपकी लाइफ में चैलेंजेस आए हैं अब तक और जो भी चैलेंजेस आएंगे, अभी आप कहोगे कि अरे अभी भी चैलेंजेस हैं, अभी भी ये देखना पड़ेगा, तो गाइस एक बात हमेशा ध्यान में रखो कि आप अगर इस दुनिया में आए हो तो प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस से आप छूट नहीं सकते। तो जो लोग आपको ये बोलते हैं ना कि अब हम ऐसा आपको मंत्र दे देंगे या हम कुछ ऐसी क्रिया कर देंगे कि अब तो मतलब आप ऐसे जियोगे जैसे स्वर्ग में देवी देवता आराम से रहते हैं। तो ये झूठ है, ये भ्रम है, ये आपको सिर्फ फंसाने के लिए बातें करी जा रही हैं सो दैट उनका फायदा हो और आप तो जहां हो आप वहीं रह जाओगे। ओके, तो सच ये है कि यहाँ पर अगर हम लोग आए हैं तो हम चैलेंजेस फेस करेंगे ज़रूर, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमारे कर्मों से जुड़ी हुई हैं। अब यहाँ पर ये मत बोल देना कि भगवान गुनहगार हैं, भगवान बहुत बुरे हैं, भगवान ने ऐसा कर दिया। इस सारे प्रोसेस में भगवान का कुछ, कुछ कंट्रीब्यूशन नहीं है। हम जो करते हैं उसका फल हमें मिलता है। तो चैलेंजेस हैं, परेशानियां हैं, बीमारियां हैं, जो भी चीज़ें हैं हमारी खुद की इकट्ठी करी गई हैं। भगवान तो उल्टा ये करते हैं कि जब हम उनकी आराधना करें, जब हम universe से कनेक्ट हों, तो वो इन प्रॉब्लम्स को कम करने में हेल्प करते हैं। अब आपने चीज़ें इतनी इकट्ठी कर रखी हैं तो उसमें वो क्या करें, कितना भी कम करेंगे, आपने इकट्ठा ही घड़ा ही उतना बढ़ लिया, ठीक है। तो कभी किसी यूं अनजाने में किसी को दोष ना दिया करें, किसी व्यक्ति को भी दोष ना दें। ओके, कोशिश करें अपने आप को संभालने की, अपनी जर्नी को सुधारने की, या किसी को ब्लेम करने की। तो यहाँ पर जो भी चैलेंजेस आते हैं आपके या आ चुके हैं, आपको बोला जा रहा है कि उनको आपने नोट डाउन करना है। कहीं ऐसा तो नहीं कि एक सेम पैटर्न ही रिपीट हो रहा है। तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है कि एक तरीके का चैलेंज ही बार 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 आता है, जैसे health, रिलेशनशिप या वर्क, ऐसे जब भी आप कुछ नया बिजनेस शुरू करते हो, तीन महीने अच्छा चलता है, चौथे महीने से बिगड़ गया। तो कभी आपने ये समझने की कोशिश करी है कि कब, किस मोमेंट पर या किस डेट में, या आप क्या ऐसा करते हो जिससे वो बिगड़ता है? ओके, या रिलेशनशिप कितने समय के बाद में एंड होता है। मैंने कई लोगों की काउंसलिंग करी है और मैं देखा है एक ना पैटर्न होता है। जैसे बहुत से लोग मुझे बोलते थे कि मैम पता नहीं क्यों अप्रैल के महीने में ही ऐसा होता है। ओके, बहुत से लोगों के लिए मैंने देखा है कि डेढ़ साल ही कनेक्शन चलेगा, उसके बाद एंड हो जाएगा। तो अगर ये सारी चीजें हैं, ये चीज अब हम करते हैं रिसर्च, क्योंकि हम रीडिंग कर रहे हैं तो उस पर ध्यान देते हैं, बट ऐसा नहीं कि हमें करना है, ये सबको करना है, क्योंकि जब आपको पैटर्न समझ आ जाएगा ना तो आप उसका सुधार भी देख लोगे, सोल्यूशन भी आप देख लोगे, या उस समय बचाव करोगे। जैसे जिनका लोग बोलते थे ना कि अप्रैल में ही ट्रांसफॉर्मेशन होता है या जून में ही हमारा ट्रांसफॉर्मेशन होता है, हमने देखा है अगस्त की 28 में ही हमारा ट्रांसफॉर्मेशन होता है, तो मैं उनको उसी डेट के लिए सावधानी बरतने को बोलती थी कि इस डेट में कोशिश करो कि कोई आर्ग्यूमेंट ना हो या ये ना हो वो ना हो, जो भी कार्ड्स में आता था तो मैं बोलती थी। तो बहुत से लोगों के रिश्ते बचे हैं इस वजह से। अभी उनको पता है कि इस दौरान कुछ चेंजेस होते हैं, कुछ एंड होता है, तो वो संभल जाते हैं। वैसे क्या होता था, उसी टाइम पर उनका झगड़ा होता था, आर्ग्यूमेंट्स होते थे और चीजें कट। अब अगेन मैं कोई भगवान नहीं हूं और कोई यहाँ पर भगवान नहीं है, लेकिन ये इंडिकेशन उन्हीं की तरफ से मिलते कि भाई अब मैं बोल रही थी ना कि आप पूजा पाठ करते हो या universe को आप मानते हो तो universe इस तरीके से हेल्प कर देती है। कर्म हमारे वही हैं, हमारा वो गलत होगा ही जो भी होना है, बट वो फिर रोक देते हैं, राइट, ये हो जाता है। सो, आपको बोला गया है कि अभी भी आगे जो भी चैलेंजेस आएंगे ना उनको नोट डाउन करना है आपने कि क्या पैटर्न है, किस तरीके से ये चीज होती है।
ठीक है? सो, ये तीन मैसेजेस यहाँ पर आपके लिए हैं। तो पहला मैसेज है कि कोई नए, एक नयापन आने वाला है, कोई नई शुरुआत होने वाली है, कुछ एंड होने वाला है। दूसरा, जब ये नई शुरुआत होगी तो आपका पास्ट बीच में आएगा, जो कि आ जाता है हमेशा, पता नहीं कैसे। अगर आप जानकर करते हैं, अनजाने में होता है, तो उसके लिए काउंसलिंग लो या उसको एंड करने की कोशिश करो, अदरवाइज ये फिर से एनर्जी को पलट देगा। और तीसरा ये है कि जब नई शुरुआत होगी, पॉजिटिविटी आएगी, blessings आएंगी और सरप्राइजेस होंगे, अबंडेंस होगा, तो छोटे मोटे चैलेंजेस भी होंगे। तो चैलेंजेस को लेकर आपने भार नहीं महसूस करना है, ठीक है। चैलेंजेस को लेकर आपने नोट डाउन करनी वो सारी चीजें कि ये चैलेंजेस अभी आए हैं, ये कब आए, कैसे आए और क्या पैटर्न रिपीट होता है। क्योंकि अगर कल को आप किसी एस्ट्रोलॉजर के पास भी जाते हो ना हेल्प मांगने के लिए, तो वहां पर भी अगर आप अपना पैटर्न बताते हो तो आपकी बेहतर हेल्प हो जाती है उतने ही समय में, राइट। क्योंकि आप पूरा पूरा दिन किसी के पास नहीं बैठे रह सकते हो बताने के लिए, आपको कुछ घंटे मिलते हैं, उन घंटों में ही आपको बेहतर क्लैरिटी चाहिए। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि बहुत से लोग रहते हैं <laughs> सवाल पूछने के लिए, तो कोई आपको अगर एक दिन दे देगा तो दूसरे तो फिर रह गए ऐसे ही, राइट। तो आपको घंटे मिलते हैं कि भाई पंद्रह मिनट, बीस मिनट, तीस मिनट, एक घंटा, दो घंटा, तो उतने में ही बेहतर ज्यादा से ज्यादा आप कैसे क्लैरिटी पा सकते हो उस इंसान से जिसके पास आप हेल्प मांगने आए हो चार्जेस देकर। तो ऐसे करते हैं, ओके। ये ये ट्रिक है कि खुद का कैसे फायदा कर सकते हो आप, ओके। तो ये थ्री मैसेजेस हैं जिन पर आपको ध्यान देना है और काम करना है गाइस। और सन का कार्ड आपके लिए अगेन आ गया है, ईस्ट का भी कार्ड आया, सन का भी कार्ड आया, सो कंग्रेचुलेशंस, अच्छा समय आपका शुरू होने वाला है। सो इसको सेलिब्रेट करिए और इसको, इसके लिए मदर universe को थैंक यू बोलिए, ओके। और कुछ लाइंस हैं आपके लिए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आप चाहें तो वो पढ़ सकते हैं। अगर आप उसको यू नो, आपको अच्छा लगता है वो लाइंस पढ़ना तो आप उसको डायरी में लिख सकते हो या उसका एक कॉपी निकाल के उसका और अपने टेबल पर लगा सकते हो, ओके। आपको अच्छा लगेगा। ओके गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करें तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hello guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है द जेम कार्ड को एंड ग्रुप नंबर टू को, तो चलिए देख लेते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। Three most important messages for you.
Birds, freedom, offerings. Wow, कितना सुंदर है card. Wealth. Oh, stone people, knowing. Hmm. Speak your mind. Seasonal harvest. Imagine and okay. Harry Potter movie देखा है आपने? वही लग रहा है। हम्म हम्म। Crown and center. Okay. Mm-hmm. Alright, so जिन्होंने भी द जेम को चूज़ किया है एंड ग्रुप नंबर टू को चूज़ किया है, उनके लिए देखिए सबसे पहला मैसेज ये आया है कि अगर आप कुछ यूनिक करना चाहते हो, अगर आप किसी जगह पर पहुंचना चाहते हो, जैसे काफ़ी सारे ड्रीम्स हैं आपके, काफ़ी एम्बिशियस हो आप, तो अपने एम्बिशंस को पूरा करने के लिए, अपने ड्रीम्स को पूरा करने के लिए, अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए आपको सबसे पहला जो स्टेप लेना है वो स्टेप है बोलने का। ओके, तो या तो आपका थ्रोट चक्रा ब्लॉक है, या फिर आपको इस बात का बहुत फर्क पड़ता है कि दूसरों को क्या महसूस होगा, या फिर आसपास का माहौल ऐसा है जहां पर आपको डरा कर रखा जाता है। तो तीनों ही कंडीशंस में आपको बोलने में तकलीफ होती है और आपकी जो ग्रोथ है वो बोलने पर ही टिकी हुई है। जो भी आपके मन में है, जो भी आपके दिमाग में है, वो आप बोलिए। कोई एक व्यक्ति है जिसके सामने आपको बोलना है या फिर कोई एक कम्युनिटी है जिसके सामने आपने बोलना है, जो भी है आपको बोलना पड़ेगा, क्योंकि जब आप बोलोगे तभी आपको वो फ्रीडम मिल पाएगी जो कि आप चाहते हो कुछ अचीव करने के लिए मिले। ओके, ये पहला मैसेज है आपके लिए। अब कितने लोगों से रेजोनेट करता है वो आप देख लो, और यहाँ पर आपको बोला गया है कि जो भी मन में है वो सामने रखो। ये उन लोगों के साथ में भी रेजोनेट कर सकता है गाइस जो लोग जॉब कर रहे हैं, ऑफिस में हैं और आ, कुछ भी उनको बोला जाता है कि मान लो ये प्रेजेंटेशन आपको रखनी है या you know clients के सामने आपको ये स्पीच देनी है एंड uh, कुछ भी ऐसी बात जहां पर आपको चार लोगों के सामने बोलना है, हो सकता है कि आपको हिचक होती हो, ठीक है, अपना पक्ष रखने के लिए, अपने आप को प्रेजेंट करने के लिए आपको लगता हो पता नहीं आप कैसे बोलोगे, कहीं बोल नहीं पाए तो, या फिर जो आप बोलोगे उसका विरोध कर दिया गया, या फिर लोगों ने कहा कि क्या बेवकूफ़ी भरी बात है, ये सारी चीजें, राइट। तो क्योंकि आपने कुछ सोचा भी और उसकी जो पॉजिटिव एंड नेगेटिव जो भी उसके लिए रिस्पॉन्स आएगा वो भी आपने सोच लिया, मतलब कोई आइडिया आपने सोचा और उसका रिस्पॉन्स भी दूसरों से क्या मिलेगा वो आपने सोच लिया और फिर आप चुप हो गए, राइट। तो इससे ना आपकी ग्रोथ रुक जाती है, क्योंकि मे बी कोई नेगेटिव रिस्पॉन्स दे, पॉजिटिव भी होंगे, और अगर कोई पॉजिटिव नहीं भी है, नेगेटिव ही आपको रिस्पॉन्स मिलता है तो उससे आपको कोई सीख मिलेगी। लेकिन अगर आप सब कुछ अपने अंदर ही रखोगे और बोलोगे नहीं तो आपकी गाड़ी वहीं अटकी रहेगी। आपके केस में ये हो गया है कि हम गाड़ी नहीं चलाएंगे क्योंकि एक्सीडेंट हो सकता है, तो गाड़ी जहां खड़ी है वहीं खड़ी है। और जिनको ये होता है कि एक्सीडेंट होगा तो हो जाएगा, लेकिन एक्सीडेंट के बारे में सोचकर हम रुक नहीं सकते, वो होगा तो वो एक ही बार होगा, राइट। लेकिन उस बात को सोचकर हम यहीं बैठे रहें और यहाँ से वहां ना जाएं, गाड़ी ना चलाएं, तो कोई मतलब नहीं बनता इस तरीके से जीवन जीने का। क्योंकि अगर ये है तो फिर हमें इच्छाएं भी नहीं रखनी चाहिए। तो इच्छाएं तो आपके अंदर बहुत हैं। अगर मान लो किसी ने कोई गाड़ी खरीदी, कार खरीदी, क्यों खरीदी? क्योंकि उसको ट्रेवल करना था, घूमना फिरना था, मस्ती करनी थी या काम के लिए। अब उसको डर लग रहा है कि एक्सीडेंट हो जाएगा तो फिर मतलब ही नहीं है कार खरीदने का, गाड़ी खरीदने का, या फिर घूमने की इच्छा नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि इसमें तो ये हो गया कि आपने इच्छा पूर्ति के लिए वो साधन भी लिया और उसका कोई यूज नहीं कर रहे हैं। अगर आप किसी को बताओगे तो कोई हंसेगा, राइट? तो अपनी गाड़ी बढ़ाने के लिए आपको विचार आएंगे कि ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है, तो आप बचाव सोच लो, ज्यादा से ज्यादा ये है कि बचाव सोच लो, राइट? बट बढ़ना तो पड़ेगा। तो आपके साथ वही हो गया है, आइडियाज बहुत आते हैं, इच्छाएं बहुत हैं, एम्बिशंस बहुत है, बहुत एम्बिशियस हो आप, बट देन आप बोलना नहीं चाहते। तो अगर आप बोलोगे नहीं तो काम कैसे हो पाएगा? ओके, तो यहां पर आपको बोला गया है आपके एंजल्स की तरफ से या फिर आपके एंसेस्टर्स की तरफ से कि भाई आप बोलो, बोलने का समय है। ओके, दूसरा जो मैसेज आपके लिए आया है यहाँ पर वेल्थ का, ऑफरिंग का एंड सीजनल हार्वेस्ट का। तो ये जो मैसेजेस, ये जो कार्ड्स हैं, ये मैसेजेस देते हैं कि अगर आपको जीवन में कुछ चाहिए तो पहले वो चीज जिनसे भी आप मांग रहे हो उनको ऑफर करना सीखो। फॉर एग्जाम्पल, मैं अपना एग्जाम्पल आपको दे देती हूँ। <laughs> तो जब मैं छोटी थी ना तो आ, मेरी आदत थी कि कोई भी त्योहार आता था ना तो जब भी हम कपड़े खरीदते थे तो मैं जो हमारे घर पे मंदिर है और वहां पर जो भी डीटीज हैं उनके लिए कपड़े खरीदती थी साथ में। अब ये मेरे घर में किसी के माइंड में नहीं था कि हम जब खरीदे तब उनके लिए भी हमें खरीदना है, बट मेरे माइंड में वो चीज़ थी क्योंकि मेरे मन में ये था कि इन्हीं की वजह से मुझे मिल रहा है। तो अगर हम कुछ खरीद रहे हैं, हम किसी चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हैं या किसी चीज़ का आनंद ले रहे हैं, तो पहले हमें उनको देना चाहिए क्योंकि उन्होंने हमें दिया है, राइट? तो अपने लिए कपड़े लेती थी, और जबकि मैं छोटी थी, अपने लिए कपड़े लेती थी और उनके लिए कपड़े लेती थी और बहुत सुंदर खूबसूरत से लेती थी। ये नहीं कि ठीक है हमें फॉर्मेलिटी करनी है कि अरे कुछ भी खरीद लो और दे दो, नहीं, मैं अच्छे लेती थी। और अगर मुझे वो नहीं मिलता था जो मैं लेना चाहती थी आ, मेरे लड्डू गोपाल के लिए, शिव जी के लिए या माता रानी के लिए, तो मैं झगड़ती थी कि मुझे अच्छा वाला ही चाहिए। <laughs> मैं तो दो दिन बाद आकर लूंगी लेकिन मुझे चाहिए वैसा वाला ही, राइट? तो ये सारी चीजें ना काम करती हैं आपके लिए। ऐसे देखने जाओ तो कोई प्रूफ आपको ऐसे नहीं मिलेगा, राइट, कि हाँ तो हाथ भगवान आपको कुछ बोल देंगे या दे देंगे, ऐसा नहीं है। लेकिन ये ऑफरिंग्स काम करती हैं, इतना मान के चलो। वो ऑफरिंग्स कहीं ना कहीं उन ऑफरिंग्स की वजह से, मैं ये मानती हूँ, मुझे नहीं पता सबका, लेकिन ऑफरिंग ऑफरिंग्स की वजह से मुझे ऐसा लगता है कि आज मैं आपके सामने बैठी हूँ और भगवान मुझे मौका दे रहे हैं कि मैं आप लोगों को गाइड कर पाऊँ। अगेन वो मेरे में पावर नहीं है, मैं कोई अगेन मैं भगवान नहीं हूँ, लेकिन उन्होंने मुझे इस चीज़ के लिए चुना, तो ये मुझे लगता है ऑफरिंग्स हैं। मेरा ऐसा मानना है, मुझे नहीं पता सबका क्या है, लेकिन मेरा विश्वास इसमें है, मेरा फेथ है भाई, ठीक है। जो मैं डोनेशन करती हूँ ना, वो भी इसी के साथ करती हूँ कि मैं यहाँ पर डोनेट करूंगी तो एक पूरी कम्युनिटी जो मुझसे जुड़ी हुई है सबका भला होगा, मेरा ऐसा मानना है और मैं उसी हिसाब से करती हूँ। <laughs> जो लोग मेरे जान पहचान के हैं, जो लोग जिनसे भी मेरा संपर्क है या नहीं भी है, मेरे ऐसा करने से कहीं ना कहीं वो एनर्जी दूसरों को भी प्रभावित करेगी, उनके जीवन में भी पॉजिटिविटी आएगी, क्योंकि एक अच्छा काम है। तो ये है। तो आपको वही बोला गया है कि अगर आप चाहते हो कि आपके जीवन में अबंडेंस आए तो आप पहले वो चीज़ ऑफर करना सीखो आपके एंसेस्टर्स को, नेचर को, जहाँ से सारी चीज़ें हमें मिलती हैं, राइट। हम सब्जियां जब भी हम खाने की बात करते हैं, सीधा खाना ही हमें दिखता है, हमें नहीं दिखता कि ये सब्जियां जो हैं ये कहाँ से आई हैं, कैसे आई हैं, कैसे उपजाया गया, और अब ये सब्जियां जब हम खाएंगे तो इन्हीं से हमारा शरीर बनेगा। हम क्या हैं? हम यही तो हैं, जो हम खाते हैं वही वही तो हम बनते हैं। हम खाना क्यों खाते हैं? क्योंकि ये हमारे में समा जाता है और हमारे बॉडी को बना रहा है, राइट। हमारे बाल उससे बढ़ रहे हैं, हमारी स्किन अच्छी हो रही है, ब्लड हमारा बन रहा है। तो जो हम खा रहे हैं ना, उसके प्रति भी हमें ग्रेटिट्यूड नहीं होता। वो जो हमें बना रहा है उसको भी हम जस्ट ऐसे ही खाते हैं, हाँ बहुत लजीज है, और बहुत से लोग ऐसे हैं अच्छा खाओ हटाओ। बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो फेंक देते हैं <laughs> you know. तो ये सब कुछ है। तो नेचर से कनेक्ट होना, नेचर को धन्यवाद करना, नेचर को ऑफरिंग्स करना, और जो हम ले रहे हैं उस, उसके प्रति बहुत ज़्यादा वो ग्रेटिट्यूड रखना, ये सारी चीज़ें हमें करनी चाहिए। तब हम कहीं ना कहीं एक बेहतर इंसान बनते हैं और जो हमें चाहिए universe से वो हम रिसीव कर पाते हैं। तो पहले देने की भावना होनी चाहिए, तब वो हम रिसीव करते हैं। ओके, सो यहाँ पर ऑफरिंग का पार्ट आपके लिए रखा गया है कि अगर आप भगवान से कुछ मांगते हो ना तो दिल खोल कर देने की भी इच्छा रखो। और मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि हमारी सैलरी एक लाख हो जाए, हमारी सैलरी दो लाख हो जाए, या हमारे बिजनेस में you know पाँच लाख महीने के हो जाए, और जब मंदिर जाएंगे तो एक पाँच का सिक्का या दस का नोट ऐसे ऑफर कर देते हैं और फिर कहते हैं भगवान को क्या नीड है। <laughs> बिल्कुल भगवान को नीड नहीं है, क्योंकि उनके पास जितना है या universe के पास जितना है आप तो क्या ही दोगे, राइट। लेकिन मांग तो आप रहे हो। <laughs> तो देने की इच्छा होनी चाहिए। आप जो दोगे वापस वो चीज़ आपके पास ही आ जानी है। हम जो फूड ऑफर करते हैं, अगर हम नेचर को पूजते हैं, पेड़ पौधों को पूजते हैं, जो भी ऑफर करते हैं वो खाद बन जाता है और वापस हमारे लिए ही अनाज उगाता है, राइट। तो कुछ भी जो पेड़ पौधे हैं, जो नेचर है, जो नदियां हैं, वो खा नहीं लेंगे, आपको ही वापस दे देंगी।
तो वो चीज़ हमारे पास ही आने वाली है। तो देते वक्त ये चीज़ नहीं होनी चाहिए कि थोड़ा थोड़ा और हम देंगे भी नहीं, बचने वाली चीज़ ना। तो यहाँ पर आपको बोला गया कि ऑफरिंग्स के लिए हमेशा तैयार रहो, तब आपकी मेहनत का फल आपको मिलेगा। ऑफरिंग्स किया करो, ओके? आपके एंसेस्टर्स को एंड सभी लोगों को दिया लगाया करो। तीसरा जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट मैसेज है वो ये है कि जब भी आप कुछ मैनिफेस्ट करते हैं तो क्लैरिटी के साथ करें, और अगर आपको क्लैरिटी नहीं है, मन में सवाल बहुत हैं, तो जवाब ढूंढने की कोशिश करो। अब अगर आप सोच रहे हो कि जवाब कहाँ से मिलेंगे, जवाब हर तरफ है। स्टोन पीपल, ऐसा बोला जाता है कि हम बोलते हैं ना, दीवारों ने बहुत कुछ सुन रखा है, दीवारों ने बहुत कुछ आ, देखा हुआ है। तो हर वो चीज़ जो हमारे आसपास है उसने हमारी कहानी सुनी है, देखी है और उसी से हमें जवाब मिल जाता है। बस हमें मैनिफेस्ट करना है कि कोई ऐसा व्यक्ति मिले जो हमें इससे हेल्प करवा दे। जैसे शमन्स, अगर आप उनके पास जाते हो तो आपको कई सारे सवालों के जवाब दे देते हैं। पास्ट लाइफ रिग्रेशन, यहाँ से आपको सवालों के जवाब मिलते हैं। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, बहुत ज़्यादा आपको क्लैरिटी की ज़रूरत है, देन किसी शमन के पास जाइए, किसी हीलर के पास जाइए, अपना पास्ट लाइफ रिग्रेशन करवाइए या you know किसी एस्ट्रोलॉजर से बात करिए और क्लैरिटी लेने के बाद फिर आप जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं वो मैनिफेस्ट करिए, ओके? क्योंकि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कुछ इमेजिन कर रहे हो, लेकिन इमेजिनेशन में कई सारी चीज़ें हैं। अगर आप इस कार्ड को देखोगे तो इस लड़की के माइंड में क्या कुछ चल रहा है। यहाँ पर हॉर्स भी है, क्राउन भी है, पैसे भी हैं, ये एक टावर भी है, मतलब पैलेस है, फिश है, हार्ट्स भी हैं, फ्लावर्स हैं, ड्रैगन है, रिंग है, बहुत कुछ है। तो अगर इस तरीके से आप अपना ब्रेन को इस तरीके से ट्रेन करोगे ना, तो आपको क्या एग्जैक्टली चाहिए समझ नहीं आएगा। अगर आपको सब कुछ भी चाहिए तो वो सब कुछ किसमें मिल सकता है, वो एक चीज मैनिफेस्ट करो। जैसे कि मैं बोलती हूँ अबंडेंस के लिए मेरी डेफिनेशन है कि वो सब कुछ, like love and wealth and सब कुछ, health. तो एक शब्द ढूंढो और उसके द्वारा कम्युनिकेट करो, लेकिन क्लैरिटी होनी चाहिए। सो ये तीन मैसेजेस यहाँ पर आपको मिलते हैं कि अगर आप सवालों के जवाब चाहते हो, आपको पत्थरों में भी मिल जाएंगे, लेकिन ढूंढने की वो इंटेंसिटी होनी चाहिए। दूसरा, ऑफरिंग्स करिए, जो कि बहुत हेल्पफुल होगा आपके future के लिए। आप जितना ज़्यादा ऑफर करोगे नेचर को, जितना ज़्यादा पेड़ पौधों की रक्षा करना और जो नदियों की साफ सफाई है उस पर ध्यान देना, you know, अगर कोई ऐसा आपको कोई आंदोलन मिलता है जहाँ पर लोग इसके लिए लड़ रहे हैं तो उसमें पार्टिसिपेट करना। अगर आप भगवान में मानते हैं तो उन्हें ऑफरिंग्स करना, राइट? अगर आप universe में मानते हैं तो उनको बार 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 धन्यवाद करना। आप जो खा रहे हो उसको धन्यवाद करना। आप पानी पी रहे हो, सोचो अगर एक बूंद पा, एक ऐसी स्थिति आ जाए जहाँ पर एक एक बूंद के लिए आप तरसो, कैसा लगेगा? तो पानी आपको मिल रहा है, आप पी रहे हो, आप नहा रहे हो, बहुत कुछ यूज कर रहे हो, लेकिन हम कभी उसको थैंक यू नहीं बोलते, राइट? ये सारी चीजें, तो ये सब कुछ करना है ऑफरिंग में ही आ जाता है। तीसरा, जो एंसेस्टर्स आपके अभी नहीं हैं, मतलब जो भी दादाजी परदादाजी और माता पिता अगर हैं अच्छी बात है, नहीं है तो उनको ऑफरिंग्स दीजिएगा। ये मत सोचिए कि इससे कुछ नहीं होता। ऐसे कई बार मैं लोगों को बोलती हूँ पूर्णिमा में अमावस्या में आप जाइए और दान करिए आपके माता पिता के लिए। दे आर लाइक अच्छा दान कर देंगे तो उनके पास पहुंच जाएगा, वो तो है ही नहीं अभी। इतना ज़्यादा जब लॉजिक आप लगाते हो ना तो मैजिक की धज्जियां उड़ जाती हैं। <laughs> जो मैजिक आप चाहते हो ना जीवन में, हम्म, ऐसा होता है। तो बहुत ज़्यादा लॉजिक नहीं लगाना चाहिए। अगर आपको सच में इस बारे में जानना है कि उन तक कैसे पहुंचना है, देन इसके बारे में आप बात करिए, पूछिए लोगों से जो आपसे बेहतर जानते हैं, जिन्होंने बहुत कुछ पढ़ रखा है, जिनका एक्सपीरियंस ऐसा रहा है, उनसे कनेक्ट हो, बात करो, विरोध मत करो बिना जाने, ठीक है? तो ये आपको करना है। और पहला मैंने आपको बता ही दिया कि आपको बोलने की ज़रूरत है। सो गाइज, ये थे आपके तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट मैसेजेस। किस तरीके से आपके काम आएंगे आप देखिएगा, बट इन पर ध्यान ज़रूर से दें आप। ये देखिए यहाँ पर फिर से फोर ऑफ पेंटिकल्स आ गया। तो बहुत पकड़ने की आदत है आपकी, जिस दिन आप ये पकड़ना छोड़ दोगे ना उस दिन अबंडेंस आ जाएगी आपके जीवन में। <laughs> किसी की हेल्प नहीं करना, किसी को, मैं भी चैरिटी करती हूँ तो बहुत से लोग मुझे बोलते हैं क्यों आप बिगाड़ रही हैं लोगों को, आपको क्या पता कि मैं कहाँ क्या कर रही हूँ। मैं जब चैरिटी करने निकलती हूँ उन लोगों को कंबल या खाने पीने का सामान देती हूँ जिनको मैं हेल्पलेस देखती हूँ। एक, एक, एक कंडीशन होती है, राइट? कोई बहुत बूढ़ा बड़ा है, आप उनसे भी ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो भी उठें जाएं और काम करें, कैसे करेंगे बेचारे? या किसी के हाथ पैर नहीं है, कोई इतना ज़्यादा बीमार है कि उठ नहीं पा रहा, आप कहोगे अरे हाथ पैर तो ठीक है, एज भी इसकी इतनी है, उठ के काम करे, कैसे करेगा काम? तो जब तक आप जानते नहीं हो कि किसी की कंडीशन क्या है, जब तक आप नहीं जानते कि हम किन लोगों की हेल्प कर रहे हैं, आप, मुझे नहीं लगता कि आपको ऐसे जज करना चाहिए, राइट? तो बहुत ज़्यादा जब आप पकड़ते हो ना इस तरीके से चीज़ों को, तब भी वो हाथ, हाथ से निकलती हैं, उसकी कमी हो जाती है। तो वही आपको बोला गया है कि थोड़ा ना इन चीज़ों पर ध्यान दो, डोनेशन, चैरिटी, ये सारी चीज़ें, एंड धन्यवाद बोलना, ठीक है? ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें एंड रेजोनेट करी तो मुझे ज़रूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hello guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है द क्रिएटर के कार्ड को एंड ग्रुप नंबर थ्री को, तो चलिए देख लेते हैं क्या मैसेजेस आते हैं आपके लिए।
North, okay, air, creativity, और क्रिएटर का आपने कार्ड चूज किया है और क्रिएटिविटी का मैसेज आया है। <laughs> स्टोन पीपल आपके लिए भी आ चुका है। सो चाहें आप तो जो सेकंड पाइल है वो भी आप देख सकते हो अगर आपकी इच्छा हो तो। Transformation and change, prosperity and abundance, very nice. और यहाँ पर क्या है? Sun and stars, okay. Alright guys, so, uh, जो थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट मैसेजेस हैं उनमें से सबसे पहला जो मैसेज आपके लिए आया है निकलकर वो ये कि आपको अब एक समूह की ज़रूरत है। अगर आप बहुत ज़्यादा अकेले रहते हैं, लोगों से कनेक्ट नहीं होते हैं, आपको अच्छा लगता है अकेला रहना, आपको अच्छा लगता है खुद के साथ में टाइम स्पेंड करना, बहुत ज़्यादा लोगों से बात करना, किसी फंक्शन में जाना, यू नो, कोई पार्टी वगैरह अटेंड करना, ये आपको पसंद नहीं है, कंप्लीटली ओके। बट अभी हाल फिलहाल में जो भी आपका पर्पस है, जो भी पर्पस है, वो आपसे वो अकेलापन नहीं चाहता। वो पर्पस आपसे चाहता है कि आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलें या अपना जो आपका नेचर है उसको थोड़ा बदलें और लोगों के बीच आएं और बहुत कुछ उनसे जो सीखना है वो सीखें। ठीक है, ये ऐसा आपको बोला जा रहा है। एक कोई मॉन्क है जिनकी मैंने बुक पढ़ी हुई थी, जहां पर उन्होंने कुछ ऐसे लिखा था, लाइंस लिखी थी कि आप सच में स्पिरिचुअलिटी में बहुत आगे हो चुके हो जब आप ये करने में सक्षम हो, क्या कि आप भीड़ में हो लेकिन फिर भी आप अपने अकेलेपन को एंजॉय कर रहे हो या अकेलेपन की एनर्जी में अभी भी हो। मतलब आप भीड़ में बैठे हो लेकिन आपका ध्यान जो है वो भटक नहीं रहा, लेकिन भीड़ में आप इसलिए हो क्योंकि भीड़ में होना आपके लिए जरूरी है। तो यहां पर आपके लिए मैसेज वही है कि अभी आपकी स्थिति ऐसी है कि आपका ध्यान भटकना नहीं चाहिए, चाहे आप लोगों के बीच में हो या नहीं। जहां तक मुझे लग रहा है ऐसा है कि आपका नेचर भी अकेले रहने का, और अगर आप कुछ आ, किसी स्टेज पर पहुंचना चाहते थे स्पिरिचुअलिटी की, तो आपके लिए इम्पोर्टेंट भी था मेडिटेशन करना, योगा करना, तो उस वक्त आपको एक अकेली जगह चाहिए थी। जैसे बहुत से लोग बोलते हैं ना कि हम तो हिमालय पर चले गए थे, हम तो हिल स्टेशन चले गए थे, क्योंकि हमें समय चाहिए था साधना करने के लिए या कुछ भी इनर वर्क करने के लिए सेंटर चले गए थे। बहुत से सेंटर्स हैं ऐसे जहाँ पर लोग दूसरों को ट्रांसफॉर्म करते हैं, तो वो आपने किया। अभी ना आप ऐसे बन के तैयार हो गए हो कि आप भीड़ में हो तब भी आपका ध्यान नहीं भटकेगा और आपका इनर वर्क चलता रहेगा। तो वो समय आ चुका है जब आप बाहर निकलें और एक्शन लें। ये पहला मैसेज है आपके लिए। कितने लोगों से रेजोनेट होगा मुझे होता है मुझे ज़रूर बताइए आप लोग। ये है क्योंकि आपको जो अब चाहिए या आपकी जो ड्यूटी है आप वो पूरा करने के लिए तैयार हो। जैसे पहले ना ऐसा होता था कि बच्चों को गुरुकुल भेज दिया जाता था, राइट? तो उस वक्त वो सिर्फ पढ़ते थे, पढ़ते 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 थे, और फिर जब वो तैयार हो जाते थे तो उनको भेज दिया जाता था राजा बनने के लिए, है ना, रानी बनने के लिए। तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए समय है। अभी आप पूरी तरीके से तैयार हो, आपको बोला जा रहा है कि निकलो, निकलो और अपने जो आपकी ड्यूटी है, आपकी जो डेस्टिनी है, उस पर आप काम करो, ठीक है। ये अकेलापन बेशक आप एंजॉय करते हो, लेकिन अभी इसको थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म करने की ज़रूरत है। आपको मिलना पड़ेगा, लोगों से बात करनी पड़ेगी, पूछताछ करनी पड़ेगी, और आप खुद भी ये देख सकते हो कि आपका जो इनर वर्क है वो कितना काम किया है। क्योंकि जब वो चीज़ सामने नहीं आते हैं, बहुत से लोग बोलते हैं ना हमें इस चीज़ का अब एडिक्शन नहीं रह गया। कब तक? जब तक वो सामने नहीं है। और जैसे वो चीज़ सामने आई, एले <laughs> जैसे मान लो किसी ने आपको बोला अब हम चाय नहीं पीते, एक दो महीने हो गए हैं, हम चाय तो छू, हमें याद ही नहीं आता, हम छूते ही नहीं है उसको। क्यों? क्योंकि घर में चाय पत्ती थी ही नहीं। अब जैसे ही हमने चाय बनाकर दी, एले। तो वो भी आपको देखने को मिल जाएगा कि अगर आप इनर वर्क कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि आप कंप्लीट हो गए हैं तो कित, कितना हुए हैं, वो परसेंटेज भी आपको समझ आएंगे। तो इसके लिए आपको बोला गया है कि आप थोड़ा अपने उस सर्कल से बाहर निकलिए, लोगों से मिलिए, बात करिए और अपने बारे में भी काफी कुछ समझिए, दूसरों के बारे में भी समझिए। और जो आपके एम्बिशंस हैं उसके लिए भी आपको बोला जा रहा है कि अकेले रहेंगे तो कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। आपको बात करने की आवश्यकता है, लोगों के सामने आने की आवश्यकता है, लोगों के सामने आइए, बात करिए, अपना पक्ष रखिए, ठीक है। दूसरा जो मैसेज है आपके लिए वो ये है कि प्रोस्पेरिटी एंड अबंडेंस अगर आपको चाहिए तो आपको अपनी क्रिएटिविटी दिखानी पड़ेगी। अब क्रिएटिविटी कहाँ दिखाएंगे? लोगों के सामने। आप बहुत अच्छे डिजाइनर हैं, आप बहुत अच्छे मास्टर हैं, आप बहुत अच्छे हीलर हैं, आप अकेले हैं तो कहाँ दिखाएंगे, किसको दिखाएंगे? देन अबंडेंस कैसे आएगी?
अगर आप एक अच्छे, आप एक अच्छे हीलर हो या मास्टर हो, आप लोगों को ये चीज सिखाओगे, एनर्जी एक्सचेंज होगा, तभी तो भाई अबंडेंस आएगी ना, तभी प्रोस्पेरिटी आएगी ना। अकेले करके कुछ हासिल हो जाएगा? ज्ञान आपके पास रहेगा लेकिन एनर्जी एक्सचेंज नहीं है, ये नहीं है, तो कैसे काम चलेगा? तो अगर आपको ये चीज चाहिए तो जो ज्ञान आपने हासिल किया है वो लोगों तक पहुंचाइए, लोगों का भला करिए और लोगों के साथ में एनर्जी एक्सचेंज करिए, तब चीजें हो पाएंगी, आगे बढ़ पाएंगी। तो बैठने का कोई फायदा नहीं। अब यहाँ पर बहुत से लोग ऐसे भी बोल सकते हैं कि हम कोशिश करते हैं कुछ करने की, लेकिन रोक लग जाती है, रोक लग जाती है, फिर शुरू कर दो। रोक लगने का मतलब ये नहीं है कि हम बैठ जाएंगे। अच्छा बुरा टाइम सबका होता है। ओके, दूसरा मैसेज आपके लिए ये है, जैसे ही आप अपनी क्रिएटिविटी पर काम करोगे, जैसे ही आप लोगों के बीच आओगे और अपना जादू फैलाओगे, प्रोस्पेरिटी एंड अबंडेंस आपको रिसीव हो जाएगी, क्योंकि समय बहुत अच्छा है। तीसरा जो मैसेज है आपके लिए सन एंड स्टार्स का, ये बताता है कि अगर आपको क्लैरिटी चाहिए about your purpose, about your journey, about your destiny, और आपको अभी तक उन सवालों के जवाब नहीं मिले हैं, तो सवालों के जवाब ढूंढने के लिए भी आपको बाहर निकलना पड़ेगा और लोगों से कनेक्ट होना पड़ेगा, और इस दौरान कई बार आपको एक्सप्लोर करना पड़ेगा। हो सकता है किसी एक व्यक्ति से सवालों के जवाब नहीं मिले, तो अगर एक व्यक्ति से सवालों के जवाब नहीं मिलते हैं तो चार और लोगों से कनेक्ट हों आप। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब चार और लोगों से आप कनेक्ट होंगे तो उनके बारे में जानेंगे, उनसे कनेक्शन बनेगा। हो सकता है वहां से आपके सवालों के जवाब आपको ना मिले, लेकिन उनकी हेल्प से आप दूसरों के लिए कुछ बड़ा कर सकते हो, है ना। पैसे का लेन देन है, वहां सावधानी रखें, लेकिन बात करने से किसी का कुछ नहीं जाता। सो कनेक्ट हो लोगों से, बात करें और फिर अपनी जर्नी को आगे बढ़ाएं। मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है जैसे कि आप एक बड़े spiritual journey पर जाने वाले हो, जहां पर आप कई लोगों से मिलोगे इस जर्नी के दौरान। अगर आपने देखा होगा, कई मॉन्क्स की अगर आपने कहानियां पढ़ी होंगी, तो वो जब अपनी जर्नी पर निकले थे उस वक्त कई लोगों से मिले थे। अगर लॉर्ड बुद्धा के बारे में भी आप जानोगे तो वो भी चैरियट पर निकले थे और कई सारी चीजों को उन्होंने देखा था, राइट। तो एक्सप्लोर करना, एक जर्नी में बाहर निकलना, लोगों से कनेक्ट होना, ये पार्ट है आपकी स्पिरिचुअलिटी में आगे बढ़ने के लिए। आप घर बैठकर वो चीज प्रैक्टिस हो सकता है करी हो लोगों ने, कर, विजय भी प्राप्त करी हो, लेकिन मैंने जितना पढ़ा है लोगों के बारे में ऐसा ही है कि वो निकलते हैं बाहर या मिलते हैं लोगों से या सुनते हैं किसी को, कुछ पढ़ते हैं और ऐसे करके वो अपनी spiritual journey में आगे बढ़ते हैं। सो वही चीज आपके केस में भी मुझे दिख रही है और आपको बोला जा रहा है कि ये समय है आप बाहर निकले। तो हर एक चीज ना आपके लिए कनेक्ट करती है। तो मैसेजेस मैं यहाँ पर तीन देखने वाली थी और तीन मैसेजेस हैं भी, लेकिन सारे के सारे जो हैं, मतलब दोनों जो मैसेजेस हैं वो इस वाले से ही कनेक्ट हो रहे हैं। तो आपको बोला गया है बाहर निकलो, स्ट्रेंथ, ये समय है ट्रांसफॉर्मेशन का। आपके अगर डाउट्स भी हैं, कुछ ऐसे डाउट्स हैं जिनको आप कहीं ना कहीं क्लियर नहीं कर पा रहे हो, तो उसके लिए आपको किसी से मिलना पड़ेगा, किसी से बात करनी पड़ेगी। डेथ, डेथ एंड रीबर्थ। तो अगर आप अबंडेंस चाहते हो तो कुछ आपको खत्म करना है, कोई डाउट आपको खत्म करना है, या अपना एक जो अवतार है आपका वो उसको आपने खत्म करना है। जैसे लॉर्ड बुद्धा के बारे में बोलते हैं कि जब वो सिद्धार्थ थे तब वो सिद्धार्थ वो राजा वो प्रिंस थे, राइट। जब वो बुद्धा बने ना तो उनका वो जो सोल था वो पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो चुका था, यानी कि अब वो सिद्धार्थ नहीं है। हम बोल, हम अगर उनकी स्टोरी पढ़ेंगे तो हम कहेंगे सिद्धार्थ ही बुद्ध बने, लेकिन बुद्ध एक अलग ही ऑरा था, ठीक है, वो एक हिस्सा था आ, परमात्मा का कह सकते हैं, ठीक है। सिद्धार्थ को हम मनुष्य के जैसे देखेंगे, लॉर्ड बुद्धा को मनुष्य के जैसे नहीं देखते हैं लोग, ठीक है। तो एक मैंने कहीं तो पास्ट लाइफ रिग्रेशन की कोई स्टोरी सुनी थी जहां पर वो बता रहे थे कि वो पास्ट लाइफ रिग्रेशन कर रहे थे, तो जो उनके सामने बैठे थे वो सिद्धार्थ का जन्म था, लॉर्ड बुद्धा नहीं थे, क्योंकि लॉर्ड बुद्धा अलग ही थे, तो उनका उन्होंने जन्म देखा था, ठीक है। तो ऐसा होता है। <laughs> तो एक अवतार को खत्म करने के लिए, अपने एक परसेप्शन को मे भी खत्म करने के लिए, आपके कुछ थॉट्स हैं उनको खत्म करने के लिए, एक जो अवतार है उसको सामने लाने के लिए कुछ एंड करना पड़ेगा, राइट। तो उसकी जर्नी के लिए आपको बाहर निकलना है, तो बाहर निकलिए, ओके। ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करें तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें guys. Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने चूज किया है द क्वीन के कार्ड को एंड ग्रुप नंबर फोर को, तो चलिए देख लेते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। ओके, सो पहला आपके लिए आया है यहाँ पर ट्री पीपल, पहला कार्ड है। दूसरा कार्ड, वाह, फ्लूट एक्सप्रेशन कितना सुंदर है। सी क्रिएचर्स, ओके।
हम्म हम्म। पाइल वन भी आप लोग देख सकते हैं अगर आपको ठीक लगे तो। To passion, music, plant the seeds. All right, all right guys, तो क्वीन का कार्ड आपने चूज किया है और एनर्जी भी कुछ कुछ वैसी ही है। तो three most important messages for you क्या है? तो पहला मैसेज ये है गाइस कि यहाँ पर आपको बोला गया है कि थोड़ा ना अपने पर ज़्यादा फोकस करो। मे बी आप अपने काम में बहुत ज़्यादा बिजी हो या लोगों की समस्याएं सुलझाने में बिजी हो, किसी भी तरीके से आप खुद पर ध्यान नहीं दे पा रहे, आपकी जर्नी पर ध्यान नहीं दे पा रहे हो, अपने health पर ध्यान नहीं दे पा रहे हो, ऐसा है यहाँ पर। universe का कहना है कि आप इतने काबिल हो कि आप अपने पद चिन्ह छोड़ सकते हो दूसरों को फॉलो करने के लिए। आई I mean mean, दूसरे लोग आपको फॉलो करें, आप उस जगह पर हो, यानी कि इतना ज्ञान आपको मिल चुका है जीवन में कि जब लोग आपसे प्रेरणा लें और आपको फॉलो करें और वो भी आपके जैसा बनने की कोशिश करें, लेकिन अपना वो वाला साइड आप दिखा नहीं पा रहे हो। तो दो चीजें हैं, या तो आप बहुत ज्यादा बिजी हो, बहुत ही ज्यादा, कि ये कुछ अलग जो आप इस दुनिया में करने आए हो उस पर आपका ध्यान नहीं जा रहा। आप सिर्फ सोच रहे हो कि मुझे महीने की सैलरी इतनी मिलनी चाहिए, मुझे समस्याएं ये जो हैं सारी सुलझानी है, मुझे कपड़े लेने हैं, सब्जियां लेनी है, खाना बनाना है, और ये सब कुछ इस रूटीन में आपका दिन जा रहा है, या फिर आप कुछ भी नहीं कर रहे, प्रोकेस्टिनेट कर रहे हो। दो चीज़ें हो सकती हैं। तो दोनों में से जो भी रीज़न है वो कहीं ना कहीं आप जो हो एग्जैक्टली आपको वैसा नहीं बनने दे रहा। जैसे कि अगर यहाँ पर हम दूसरे मैसेज की बात करें, ये तो पहला मैसेज हो गया, दूसरे मैसेज की भी अगर हम बात करें तो इसमें भी आपके लिए वही संदेश है कि आप जो हो वो आप लोगों को दिखा नहीं पा रहे हो या आप खुद सेलिब्रेट नहीं कर पा रहे हो। आप बदलते जा रहे हो लोगों के लिए, जानकर या अनजाने में। कई बार ऐसा भी हो जाता है कि लोगों के प्रति जो हमारा अटैचमेंट है उसकी वजह से हम बदलने लग जाते हैं। जैसे हम जिन लोगों के साथ हैं, मान लीजिए आपको सिंगिंग पसंद है, ओके, या आपको डांसिंग पसंद है, और आपके जो लोग साथ हैं उनको वो चीज़ पसंद नहीं है, अब आप उनसे बहुत ज़्यादा अटैच्ड हो, ओके, तो आपने वो चीज़ छोड़ दी क्योंकि इनको पसंद नहीं है ना, तो मैं ये चीज़ नहीं करूंगी, नहीं करूंगा। संगीत से और ये इस तरीके के जो गिफ्ट्स हैं ना, इनसे आप बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होते हो। ऐसा बोलते हैं पास्ट लाइफ से इनका कोई ना कोई कनेक्शन होता है। अगर आप गाने के शौकीन हो, अगर नृत्य करने के शौकीन हो, म्यूजिशियन हो तो तो ये जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं इनसे आपका बड़ा गहरा कनेक्शन होता है। तो अगर ये वाली इच्छा आपने मार दी है उन लोगों के लिए जिनसे कि आप अटैच्ड हो, तो कहीं ना कहीं आपने खुद की पहचान को मार दिया, क्योंकि ये यही आप थे और यही करके आपको आनंद मिलता था। और इसी से आ, कैसे बताऊं, ओके, जैसे मोबाइल की बैटरी डाउन होती है, आप क्या करते हो, चार्ज करते हो ना चार्जर लगा के, तो वो जो चार्जर है ना वो यही है, ये जो आपके शौक हैं गाने का, डांस करने का, या कुछ भी क्रिएट करने का, अगर आपको कुछ भी पसंद है, सिलाई, कढ़ाई, कुकिंग, जो भी है, ठीक है, तो अगर आपने इन चीजों को अपनी लाइफ से हटा दिया ना, तो अब आप कहाँ खुद को चार्ज करोगे? हो सकता है कोई और चीज आप ढूंढ लो, जैसे मोबाइल में भी होता है, लोग ना कई बार दूसरे मोबाइल का चार्जर लगा लेते हैं किसी मोबाइल में, चार्ज होता है मोबाइल लेकिन धीरे धीरे से होता है, जितना कि मैं जानती हूँ, मुझे इतना पता नहीं, और मुझे बोला गया था एक बार ही कि दूसरे मोबाइल का चार्जर मत लगाया करो दूसरे में, अदरवाइज तो अंदर इश्यूज हो जाते हैं उसके, ठीक है। तो वो काम आप, अगर आप सोच रहे हो कि ठीक है वो चीज़ मैं नहीं कर रही हूँ, कोई बात नहीं, मैं कहीं और से चार्ज हो रही हूँ, नहीं, आप नहीं हो रहे हो, क्योंकि आप बने ऐसे हो, राइट। जब हमें प्यास लगती है ना गाइस, तो हमें पानी चाहिए, हमें कोई लस्सी पिला दे, हमें कोई कोल्ड ड्रिंक पिला दे, कुछ भी पिला दे, हमारा मन शांत नहीं होगा, मानोगे ना ये बात? प्यास लगेगी तो हमें पानी ही चाहिए, शुद्ध पानी, है ना। तो जो चीज हमें, जिस चीज की नीड है उस वक्त उसी चीज की नीड है, आप कोई भी सब्सटीट्यूट लाकर रख दो, हमें तसल्ली नहीं होगी। तो यहाँ पर आपको वही बोला गया है कि किसी ना किसी वजह से आप खुद को चेंज कर रहे हो और जो कि आपको नहीं करना है, ओके। तीसरा जो मैसेज यहाँ पर आपके लिए है वो ये है कि आपको universe जिस दिशा में ले जाए उस दिशा में आपको जाना है, और आपको ये नहीं सोचना है इसमें आगे क्या होगा। मे बी ये जो कंडीशन बनी है और ये जो कंडीशन बनी है जहां पर दोनों में आपको बोला जा रहा है कि आप खुद को भूल चुके हो और आप अपनी जर्नी को फॉलो नहीं कर रहे हो, आप अपना पर्पस जो है वो पूरा नहीं कर रहे हो, तो ना करने का रीजन ये भी हो सकता है कि future में क्या होगा, राइट। तो यहाँ पर universe का कहना है कि future का आपको नहीं सोचना है, आपने सिर्फ, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो ये लेडी जो है ये किसान है, तो ये सिर्फ बीज बो रही है, इसको बोला गया है कि आप सिर्फ बीज बो मिट्टी में। अब जब वो बो रही है बीज तो वो ये नहीं सोच रही है फसल इसकी क्या निकलेगी, कैसे निकलेगी, राइट। निकलेगी तब हम देखेंगे, हम पानी डालेंगे, हम सारी व्यवस्था करेंगे। अगर ये ये सोचे कि बीज हमने बो दिए, क्या पता फसल नहीं निकली तो, तो ये कभी खेती नहीं कर पाएगी, है ना। कोई भी किसान कभी खेती नहीं कर पाएगा। वो भाई जो करना है, जो शुरू का जो प्रोसेस होता है वो पूरा करते हैं और बाद में फिर पानी वानी डालना और प्रे करना, है ना। लेकिन अगर पहले ही वो सोच लेंगे कि पता नहीं क्या है तो वो खेती कर ही नहीं पाएंगे। तो वही चीज आपको बोली गई है कि अगर आप अपनी आइडेंटिटी के लिए स्टैंड लेते हो, अगर आप अपनी एनर्जी पर काम करते हो, अगर अपने शौक को पूरा करते हो, तो इससे आगे क्या परिणाम होगा वो मत सोचिए, आप आगे बढ़िए। और वैसे भी आपकी कुछ ऐसी इच्छाएं नहीं हैं जिनकी वजह से कुछ ऐसा हो जाएगा कि आपको घर से बाहर निकाल दिया जाएगा। ओके, ये नीड है आपकी और अभी तक मुझे लगता है जितनी जिम्मेदारियां आपको उठानी चाहिए थी आप उठा चुके हो। अब ये समय ऐसा है जब आप खुद के बारे में सोचें। It's very important for you, क्योंकि अगर आप नहीं सोचेंगे तो एक टाइम के बाद आप खाली हो जाएंगे पूरी तरीके से अंदर से। अगर आप इस कार्ड का, ये बॉटम का है card, cleansing body and spirit का कार्ड आया है, so it's very important for you. ये समय आपके रेस्ट करने का है, ये समय है आपको सुनने का, लिसनिंग टू विजडम। जो भी आपको मैसेजेस मिलते हैं universe की तरफ से, आप हो मैजिकल, मुझे नहीं पता किस तरीके से, मे भी आपको कुछ गिफ्ट्स मिले हैं, आपकी इंट्यूशन अच्छी काम करती है, आप साइकिक हो, कुछ तो आप कर सकते हो। तो उस चीज को आपने दबा लिया क्योंकि आपको लगा दुनिया बहुत प्रैक्टिकल है ना, प्रैक्टिकल वर्ल्ड है, लॉजिकल वर्ल्ड है, <laughs> लॉजिक पर चीजें चलती हैं। तो ये सारी चीजों के लॉजिक नहीं लोगों को समझ आए होंगे, कुछ भी हो सकता है, खुद भी आपको लगा होगा कि हाँ मेरा ये शौक है लेकिन ये फालतू का है, इसका कोई मतलब नहीं है। एक्चुअली वो फालतू का नहीं है और आपको इस पर अभी ध्यान देना चाहिए। ये समय बहुत सही है, आपको जितनी जिम्मेदारियां निभानी थी आप निभा चुके हो। अब ये जो समय है ये आपकी जर्नी, आपकी अपनी जर्नी का है, सो आपको इस पर फोकस करना है। ये आपके लिए मैसेज है। तो पहला मैसेज है कि आपने जो सीखा है वो दूसरों को सिखाएं। पहले तो अपने आप को जागृत करें, या अवेकनिंग की एनर्जी है, जागृत करिए और वो बनिए जिससे कि लोग आपसे प्रेरणा लें। दूसरा, आपके जो शौक है उनको वापस से लेकर आइए, उनको आपने दबा दिया है, ठीक है, तो वापस से याद करो कि क्या चीज आपको एक्टिव बनाती है। और तीसरा, जब आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं या कोई भी एक्शन ले रहे हैं तो मत सोचें कि आगे क्या होगा, बस आप कर डालें। कुछ एंड होगा तो कुछ नया शुरू होगा। एंड हो गया और एंड ही हो गया ऐसा नहीं है। लोग मृत्यु के बाद भी जन्म लेते हैं, तो कुछ भी एंड परमानेंटली नहीं होता। ऑलराइट, सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye.